कुछ मीठा खाने का मन करे या अचानक से घर में मेहमान आ जाए तो सिर्फ एक कप दूध का इस्तेमाल करके दस मिनट में Instant dessert बना के सर्व कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूँ पूनम, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम एकदम आसान तरीके से बिना गैस जलाए Instant dessert बनाएंगे। तो रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। तो बनाना शुरू करते हैं Instant dessert. बाउल में एक चौथाई cup milk powder डालेंगे। मैंने यहाँ पे नेस्ले का डेयरी वाइटनर लिया है। इसमें दो टेबलस्पून फ्रेश मलाई डालेंगे और मलाई थोड़ी सी गाढ़ी डालना है। अच्छे से मिक्स करेंगे। एक टेबलस्पून चीनी का पाउडर, चीनी को मिक्सर जार में डाल के पाउडर बना लिया था। इसमें हम एकदम थोड़ा दूध डाल के मिक्स करेंगे। पहले मैं एक टीस्पून डाल रही हूँ। दूध थोड़ा थोड़ा करके डालना है, नहीं तो ये एकदम लूज हो जाएगा। थोड़ा सा इसे लूज रखना है, बहुत ज़्यादा लूज नहीं रखना है। आधी टीस्पून जितना दूध डालेंगे, इतना गाढ़ा हमें रखना है। इसे हम फ्रिज में थोड़ी देर के लिए रख देते हैं। दूसरे बाउल में आधा cup milk powder डालेंगे, आधा कप ठंडा दूध डालेंगे या रूम टेम्परेचर का दूध आप डाल सकते हैं, ताज़ा दूध, लेकिन गर्म दूध नहीं लेना है। अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसमें मिल्क पाउडर्स का लम्स नहीं रहना चाहिए। इस तरह से एकदम स्मूथ बना लेना है मिक्स करके। एक चौथाई टीस्पून केसर को एक टेबलस्पून गर्म दूध में आधे घंटे के लिए भिगो के रखा था। ये केसर वाला दूध डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, आपके पास अगर केसर नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हैं। इसे मिक्स कर लेंगे। आधी टीस्पून इलायची का पाउडर डालेंगे। एक टीस्पून काजू की स्लाइस डालेंगे। एक टीस्पून पिस्ता की स्लाइस, एक टीस्पून बादाम की स्लाइस। थोड़ा मैंने गार्निश करने के लिए रखा है। एक टेबलस्पून चीनी का पाउडर डालेंगे। आपको अगर थोड़ा सा ज़्यादा मीठा चाहिए तो आप दो टेबलस्पून चीनी का पाउडर डाल सकते हैं। इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे। तीसरा एक बाउल में आधा कप ठंडा दूध लेंगे। एक टेबलस्पून पाउडर चीनी डालेंगे, मिक्स कर लेंगे। इसे साइड में रख देंगे। मैंने यहाँ पे चार ब्राउन ब्रेड की स्लाइस ली है। आपको वाइट ब्रेड लेना है तो वो भी ले सकते हैं। इसके हम किनारे निकाल देंगे। ब्रेड की किनारे को फेंकना नहीं है, इसका हम ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। पहले हमने मिल्क पाउडर और मलाई का जो मिश्रण बनाया है वो इसके ऊपर लगाएंगे। ब्रेड की स्लाइस के ऊपर इस तरह से लगा देंगे।
अच्छे से ऊपर ये लगा लेते हैं और हम रख देंगे इस तरह से। दूसरी स्लाइस भी इसी तरह से रेडी कर लेते हैं। मेरे पास ये थोड़ा सा मिश्रण बच गया है तो मैंने एक ब्रेड की स्लाइस को ट्रायंगल में कट करके ले लिया है, इसके ऊपर लगा दूंगी। इसे हम ट्रायंगल में कट कर लेते हैं, इस तरह से कट कर लेते हैं। ब्रेड के पीसेस को मैंने डिश में इस तरह से अरेंज कर दिया है। दूध और पाउडर चीनी हमने लास्ट में मिक्स किया था, ये पतला दूध ऊपर डालेंगे ताकि ब्रेड जो है वो अच्छे से सौगी हो जाए। इस तरह से ऊपर डाल देते हैं। गाढ़ा दूध हमने Milk powder वाला जो बनाया है ये ऊपर डालेंगे। इसके ऊपर हम पिस्ता की कतरन डालेंगे, बादाम की स्लाइस। एकदम सॉफ्ट और क्रीमी लगता है ये, और ये बहुत ही टेस्टी बना है। Instant dessert रेडी है। इसे आप तुरंत भी सर्व कर सकते हैं या फ्रिज में इसे आधे घंटे के लिए ठंडा करके भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बना है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं अगले और एक नए वीडियो के साथ।